हेलो फ्रेंड्स, पिछले सेशन में हमने आउटपुट डिवाइसेस की जानकारी ली थी, जिसमें हमने प्रिंटर की जानकारी ली थी एक प्रीव्यू के रूप में। इस सेशन में हम प्रिंटर के बारे में बात करेंगे। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है जिसमें पेपर पे आउटपुट को प्रिंट कर दिया जाता है, लेकिन यह प्रिंटर अलग अलग तरह के हैं। काफी सारे एग्जाम्स, काफी सारी इंटरव्यूज में क्वेश्चन पूछा जाता है प्रिंटर कितने प्रकार का है, कौन से प्रिंटर में कौन से प्रकार आते हैं, उन सब की जानकारी हम इस सेशन में लेने वाले हैं। प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, इसका प्रयोग सॉफ्ट कॉपी डॉक्यूमेंट को हार्ड कॉपी डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट करने के लिए किया जाता है। यानी कि आपने जो टाइप किया है, जो फाइल आपने सेव की है, उसको आप प्रिंट आउट के रूप में प्राप्त कर लें प्रिंटर। प्रिंटर दो तरह के होते हैं मुख्यतः, इंपैक्ट प्रिंटर और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। यहाँ हमारे पास सबसे पहले इंपैक्ट प्रिंटर की बात करते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर ऐसा प्रिंटर जिसमें करैक्टर्स को करैक्टर्स सॉलिड फॉन्ट या डॉट मैट्रिक्स विधि से पेपर पे एमर्ज कर दिया जाता है। इंपैक्ट प्रिंटर के कुछ उदाहरण हैं, जैसे dot matrix printer, daisy wheel printer, line printer, chain printer, drum printer इत्यादि। ये सभी जो हैं इंपैक्ट प्रिंटर के उदाहरण हैं। सबसे पहले बात करते हैं डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की। यह एक इंपैक्ट प्रिंटर है। प्रत्येक पिन के रिबन और पेपर पर टच होने से एक डॉट प्रिंट होता है। बहुत सारे डॉट्स मिलाकर एक करेक्टर बना देते हैं, यानी कि छोटे-छोटे डॉट्स जब मिलते हैं तो एक आपके पास करेक्टर प्रिंट हो जाता है, तो इसलिए इसे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहा जाता है। दूसरे प्रकार का प्रिंटर इंपैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत है daisy wheel printer. Daisy wheel printer थोड़ा सा धीमी गति का प्रिंटर है, हालाँकि यह इतने प्रयोग में अब नहीं है, लेकिन इसमें एक छोटा सा हैमर रहता है जो रिबन और कागज पर टकराता है। जैसे आपने टाइपिंग मशीन्स देखी हो तो उसमें भी ऐसा रहता है, और जिससे लेटर पे आप जो हैमर जहाँ टकराएगा जिस करेक्टर का, उस करेक्टर को वो वहाँ लेटर पे प्रिंट कर देगा। इसके अलावा नेक्स्ट जो है हमारे पास लाइन प्रिंटर है। लाइन प्रिंटर भी एक इंपैक्ट प्रिंटर है। इसमें एक करेक्टर प्रिंट करने के बजाय पूरी की पूरी एक लाइन प्रिंट हो जाती है और इस कारण से इसकी गति भी तेज रहती है। तो मुख्यतः हमारे पास तीन तरह के इंपैक्ट प्रिंटर हैं, डॉट मैट्रिक्स, डेजी व्हील और लाइन प्रिंटर, जो मुख्यतः मार्केट में प्रयोग किए जाते हैं। इसके अलावा भी काफी सारे प्रिंटर हैं, जैसे मैंने ऊपर आपको एग्जांपल दिया था, जैसे चैन प्रिंटर है, ड्रम प्रिंटर है, इस तरह के प्रिंटर भी आपके पास इंपैक्ट कैटेगरी में शामिल है। मुख्यतः इंपैक्ट प्रिंटर में आपका जो पेपर रहता है वो किसी ना किसी तरह से डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है प्रिंट के माध्यम से, जैसे कि कुछ डॉट्स बनाना या लाइन को प्रिंट करना या जो भी आपका एक हैमर के साथ प्रिंट लेके आना, ये सब चीजें बिल्कुल जुड़ी रहती हैं आपस में। अगली जो कैटेगरी है वो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की है। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर वे प्रिंटर होते हैं जिनमें डायरेक्टली कागज और प्रिंटर में किसी भी तरह का जुड़ाव नहीं होता है। इसमें लेजर प्रिंटिंग टेक्निक का यूज किया जाता है, इस कारण से इनकी क्वालिटी भी बड़ी अच्छी होती है।
इसमें हमारे पास मुख्य प्रिंटर रहते हैं inkjet printer, thermal printer, laser printer, electromagnetic printer और इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटर। ये कुछ हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के एग्जाम्पल्स हैं। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में बात करें तो इंकजेट प्रिंटर वो प्रिंटर है जिस जिसमें एक नोजल से पेपर पर इंक की बूंदों को बौछार करके करेक्टर्स और ग्राफिक्स प्रिंट किए जाते हैं। नॉर्मल यदि आप दुकानों पर देखें तो इस तरह के प्रिंटर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। आप फोटोस्टेट्स की दुकानों पर देखें तो जो कलर प्रिंटर्स रहते हैं वो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में इंकजेट प्रिंटर्स ही रहते हैं, परंतु इनकी कार्ट्रिज वगैरह महँगी होती है तो लोग इसको कम इस्तेमाल करते हैं। इसकी पर पेज जो प्रिंटिंग कॉस्ट रहती है वो बड़ी हाई रहती है, लेकिन आजकल काफ़ी सारे जैसे एप्सन ने या एचपी बड़ी बड़ी कंपनीज ने ये ऑप्शन दे दिया है कि उसमें इंक टैंक्स आ गए हैं, जिसमें बार बार आपको इंक ना तो रिफिल करने की जरूरत पड़ती है ना आपको कार्ट्रिज पे पैसा खर्चना पड़ता है। उसकी वजह से ये जो प्रिंटर रहते हैं ये सस्ते पड़ते हैं। उसकी वजह से ये जो प्रिंटर हैं ये अच्छी क्वालिटी भी देते हैं और थोड़े से सस्ते भी पड़ते हैं। और इसके साथ ही आप इसमें एक फ़ायदा ये भी रहता है, मोस्टली कलर और ब्लैक एंड व्हाइट एक ही प्रिंटर से आपका काम चल जाता है। लेजर प्रिंटर दूसरे तरह के प्रिंटर हैं हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी में। लेजर प्रिंटर में प्रिंट करने के लिए लेजर का यूज किया जाता है। इसमें पाउडर इंक का इस्तेमाल किया जाता है जिसकी कॉस्टिंग बहुत कम रहती है। इनकी स्पीड बहुत तेज रहती है जिसकी वजह से आप काफ़ी सारे प्रिंट एक साथ ले सकते हैं। पर ज़्यादातर ये प्रिंटर एक ही तरह के रंग में रहते हैं, जैसे एग्जाम्पल के लिए मुख्यतः यह ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटिंग में ही इनका ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। तीसरी तरह के जो प्रिंटर हैं वो थर्मल ट्रांसफर प्रिंटर हैं। आप अगर कहीं किसी शॉपिंग मॉल में खड़े हैं तो आपको रसीद दी जाएगी। वो रसीद जो निकलती है छोटा सा स्लिप जो ज़्यादा देर तक जिसकी इंक टिकी भी नहीं रहती मोस्टली, तो ऐसे प्रिंटर जो है वो थर्मल प्रिंटर कहलाते हैं। आपके पास यह प्रिंटर डायरेक्टली कंप्यूटर से कनेक्टेड रहते हैं और मुख्यतः एक डेडिकेटेड टास्क से जुड़े रहते हैं, जैसे कोई एंट्री कार्ड देना या कोई टिकट देना या आपका कोई बिल देना छोटा सा, तो ये सब चीज़ें जो हैं ये थर्मल प्रिंटर से की जाती हैं। ये तीनों कैटेगरी जो थी इंकजेट, लेजर और थर्मल, ये तीनों की तीनों कैटेगरीज नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स की कैटेगरी से हैं। इससे पहले कि मैं सेशन खत्म करूं, आपको ये भी बता दूँ कि आप प्रिंटर में दो तीन चीजों का जरूर ध्यान रखें। एक, प्रिंटर की जो क्वालिटी है वो डीपीआई से मापी जाती है, डॉट्स पर इंच। किसी भी प्रिंटर के डॉट्स जितने ज्यादा होंगे उतनी अच्छी उसकी क्वालिटी मानी जाएगी। इसका अर्थ ये हुआ कि अगर क्वालिटी वाइज अगर आप प्रिंटर लेना चाहते हैं तो वहां ध्यान दें कि वो कितने डीपीआई तक प्रिंट कर सकता है। इसी तरह से स्पीड ऑफ प्रिंटर भी इंपॉर्टेंट रहती है। एक मिनट में आप कितने करेक्टर प्रिंट कर सकते हैं उसे सीपीएम कहा जाता है। एक मिनट में आप कितने पेज प्रिंट कर सकते हैं उसे पीपीएम कहा जाता है। और एक मिनट में आपका प्रिंटर कितनी लाइंस प्रिंट कर सकता है उसे एलपीएम कहा जाता है। तो ये जितने ज़्यादा रहेंगे नंबर्स में उतने ज़्यादा अच्छी स्पीड आपके प्रिंटर की रहने वाली है। और इसके अलावा ट्रिपल सी में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है शॉर्ट फॉर्म्स और फुल फॉर्म्स को लेकर, तो वहां भी ज़रूर ध्यान रखिएगा इन प्रिंटर्स के एक्चुअल नाम और ये स्पीड ऑफ प्रिंटर के जो मैंने कीवर्ड्स यूज़ किए हैं इनके लिए भी, जैसे एलपीएम है, पीपीएम है और सीपीएम है।
तो इस सेशन में हमने जो जानकारी ली वो कंप्यूटर हार्डवेयर के प्रिंटर सेगमेंट की ली। अगले सेशन में हम कंप्यूटर की मेमोरी की जानकारी लेंगे, जो फिर से कंप्यूटर हार्डवेयर का पार्ट है। धन्यवाद।